Hello friends, welcome to my tet class. Friends, आज हम देखेंगे मैथ्स और मैथ में देखेंगे तिर्यक रेखाओं पर आधारित प्रश्न। वैसे मैं पहले आपको ये बता चुकी हूँ कि मैथ के जो सारे टॉपिक हमने टीटी के सिलेबस के अकॉर्डिंग सारे टॉपिक कंप्लीट कर लिए हैं, लेकिन इनके अलावा भी कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो उन टॉपिक से रिलेटेड तो होते हैं लेकिन कहीं ना कहीं वो छूट जाते हैं, तो इसलिए हम उन सारे टॉपिक्स को भी कंप्लीट कर लेंगे जहां से प्रश्न आपके आते हैं। सुपर टीटी में इससे रिलेटेड एक प्रश्न आया था, इसलिए टीटी में भी आने के पूरे चांस है, इसलिए इस टॉपिक को भी हम आज यहाँ पे कवर कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए तिर्यक रेखाओं पर आधारित प्रश्न है। यहाँ पे आपको दो रेखाएं दिख रही हैं जो समानांतर हैं, यानी कि इस रेखा के समानांतर है ये रेखा, और इस रेखा को एक तिर्यक रेखा काट रही है जिसे आप देख रहे हैं। और यहाँ पे कोण कौन कौन से बने ये देखिए, एक बिंदु पर चार कोण बन रहे हैं। एक कोण हम यहाँ पे नाम दे देते हैं ए, ये बन रहा है बी और ये सी और ये बन रहा है कोण डी। वहीं अगर हम आगे चले जाए तो ये बन रहा है ई और ये एफ और ये जी और ये एच, यानी कि टोटल कितने कोण बन रहे हैं, आठ कोण बन रहे हैं। इन आठ कोणों में चार कोण आपके बाह्य कोण होते हैं, जिसमें ए, बी, एच और जी आपके बाह्य कोण, यानी कि दो रेखाओं के, इन समांतर रेखाओं के अंदर जो कोण बनते हैं वो अंतः कोण होते हैं और जो बाहर बनते हैं वो बाह्य कोण होते हैं आपके। अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ से एक बनता है संगत कोण। संगत कोण किसे कहते हैं, एक अंदर का कोण और एक बाहर। अंदर का मतलब ये सी डी एफ ई ये आपके अंदर के कोण हैं और ए बी एच जी आपके बाहर के कोण हैं। एक अंदर का कोण एक बाहर का कोण बनता है आपका संगत कोण। यहाँ पे हम लिखे तो संगत, संगत कोण कौन से हैं आपके यहाँ पे, तो देखिए कोण सी, एक अंदर का कोण ले लेते हैं तो कोण सी एक संगत कोण में दूसरा भी कोण चाहिए हमें, और कौन सा कोण ले सकते हैं हम, एक बाहर का लेंगे तो हम कोण लेंगे कोण ए, कोण ए हमने ले लिया। और ये ध्यान दीजिए जो संगत कोण होते हैं ना, ये जो दोनों, ये दोनों का जो अंश होता है वो बराबर होता है, दोनों एक ही अंश के होते हैं। अगर ये तीस अंश का है तो ये भी तीस अंश का ही होगा। ये हो गया संगत कोण। संगत कोण में आपका बी और डी हो सकता है, ई और जी हो सकता है, एफ और एच हो सकता है। ठीक, अब यहाँ पे आ जाता है एकांतर कोण। एकांतर कोण होते हैं जो चारों अंदर के कोणों से ही बनता है। कौन कौन से एकांतर कोण होते हैं? एकांतर होता है एक का अंतर होता है, यानी कि इस लाइन का अंतर होता है। एक अगर हम सी एकांतर कोण में लेते हैं तो अगला हमारा हो जाएगा ई, हमारा एकांतर कोण हो जाएगा ना। सी और ई क्या है आपके एकांतर कोण है। वहीं पे डी और एफ आपके एकांतर कोण है, यानी और एकांतर कोणों का जो वैल्यू होता है वो बराबर होता है। जैसे संगत कोण के वैल्यू बराबर होती है उसी तरह से एकांतर कोणों का भी मान बराबर होता है।
अब देखिए यहाँ पे समानांतर रेखा है तो यहाँ पे जो अंश दिखाएगा वही अंश यहाँ पर भी दिखाएगा, यानी कि कोण ए अगर हम कहें कि 40 अंश का है तो कोण ई भी आपका 40 अंश का ही होगा। और ऐसी तिर्यक रेखाओं में जो आमने सामने के कोण होते हैं वो भी बराबर होते हैं, यानी कि इस कोण के बराबर ये कोण आपका 40 अंश का ही होगा। यहाँ पे ये 40 का है तो ये भी 40 का है। अगर हम इसे 130 का कहें तो ये भी 130 का, ये 130 का, तो ये भी 130 का ही होगा। ये एकदम फिक्स है। अब इस पे आधारित कुछ प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए हमने कोण लिया है कि एक रेखा है ए और बी, जो क्या है समानांतर। समानांतर का ये सिंबल है, आपको प्रश्नवाचक निशान पर क्या होगा ये बताना है। देखिए अभी हमने देखा कि तिर्यक जब समांतर रेखाएं होती हैं उनसे दो तिर्यक रेखाएं उन्हें काटती हैं, उनके जो संगत कोण होते हैं वो बराबर होते हैं। तो इसका संगत कोण कौन हुआ, एक अंदर एक बाहर, इसका संगत कोण ये हुआ और ये कितने अंश का हुआ, 22 अंश का हुआ। तो बहुत ज्यादा जाइए मत, बस ये देखिए कि अगर ये 22 का है तो ये भी 22 का ही होगा, ठीक। और संगत कोण के हिसाब से ये 22 अंश का हुआ तो एकांतर कोण के मान से ये भी आपका 22 अंश का हुआ। ये 22 अंश का है तो ये कितने का हुआ, और आप ये जानते हैं कि एक रेखा पर कितने अंश का कोण बनता है, 180 अंश का कोण बनता है एक तरफ। अगर हम इस बिंदु के चारों तरफ कोण देखें तो कितने का बनता है, 360 अंश का बनता है। तो यहाँ पे एक 20 अंश तो हमें, सॉरी 22 अंश तो हमें पता है यहाँ पर, तो यहाँ पे कितने अंश का कोण बनेगा कर लेते हैं। कितने का यहाँ पे 180 का मान है, 180 में से 180 में से आप 22 माइनस कर देंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। 180 में से हम 22 माइनस करते हैं, 10 में से हासिल लेंगे 10 हो जाए, 10 में से 2 गया आपका 8 आ जाएगा, यहाँ बचा 7, 7 में से 2 गया आपका आ गया 5 और ये 1। कितना अंश आया, इस कोण का मान कितना आया, एक सौ अट्ठावन अंश का ये मान हुआ, ठीक है, यही हो गया आपका आंसर। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए प्रश्न कुछ इस तरह के भी आएंगे क्योंकि सिंपली नहीं देंगे, थोड़ा सा घुमा दिया जाएगा आपको समझने के लिए। अब यहाँ पे देखिए कोण, ये कोण का सिंबल है, कोण बी ए सी का आपको बताना है। बी ए सी, ए कहाँ पर है, ए का कोण का मान बताना है आपको, ए कहाँ पर है ये, यानी कि आपको क्या बताना है, इसकी वैल्यू बताना है। कैसे निकालेंगे, ये देखिए यहाँ पे दिया है ये और ये समानांतर है, यही चीज है, चित्र को थोड़ा सा घुमा दिया गया है और एक्स्ट्रा यहाँ पे लाइन जोड़ दी गई है। तो अब देखिए यहाँ पे ये जब इसके समानांतर है तो ये 30 अंश का हुआ, तो ये कितने अंश का होगा, ये आपके संगत कोण के हिसाब से ये आपका 30 अंश का है, तो ये कितने अंश का हुआ, ये भी आपके 30 अंश का ही हुआ। तो यहाँ कितना आ जाएगा आपका 30 अंश। और आपको बताना क्या है, ये बताना है। तो कैसे निकालेंगे, जब हम इसकी पूरी की वैल्यू निकाल लेंगे तो इन सबों को ऐड कर देंगे, इसका वैल्यू मिल जाएगी हमें, और इसके मान को इसको जोड़ देंगे हम, और एक त्रिभुज का कितनी वैल्यू होती है, 180 अंश की वैल्यू होती है, 180 अंश से माइनस कर देंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा।
तो यहाँ हो गया हमारा अट्ठाईस और तीस। अट्ठाईस और तीस हम जोड़ देंगे तो हमारा आ जाएगा आठ और पांच, यानी कि अट्ठावन। और एक समानांतर रेखा पर, पड़ी रेखा पर कितने अंश का कोण बनता है? 180 अंश का। तो हमें अट्ठावन अंश तो पता चल गया। तो अब 180 में से अगर हम अट्ठावन को माइनस कर देंगे तो हमें इस कोण की वैल्यू मिल जाएगी। ठीक, घटा देते हैं, दस में से आठ गया दो, यहाँ बचा सात, सात में से पांच गया दो और एक, यानी कि यो कोण की वैल्यू मान कितना निकल कर आया हमें 122 अंश मिल गया। अब देखिए त्रिभुज का तीनों कोणों का योग कितना होता है? 180 अंश होता है। और हमें दो कोण पता है, 122 और एक 30 अंश का। ठीक है, जोड़ देते हैं, 122 अंश जोड़ देते हैं और इधर 30 अंश को जोड़ देते हैं, कितना आएगा? दो, तीन, दो, पांच और एक, एक सौ बावन अंश हो गए टोटल। अब हम इसका वैल्यू निकाल सकते हैं, 180 में से उसे माइनस कर देंगे, तो यहाँ पे हम 180 में से एक सौ बावन को माइनस कर देंगे तो हमें एक कोण की वैल्यू मिल जाएगी। कर देते हैं तो आ जाएगा हमारा आठ, दस में से दो गया आठ, सात में से पांच गया दो, कितना आया अट्ठाईस अंश, यानी कि कितने का मान निकल कर आया इसका अट्ठाईस अंश का इसकी वैल्यू निकल कर आ गई। ये हो गया आपका आंसर। तो इसी तरह से प्रश्न आपके टीटी में आएंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये समझ में आया होगा। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।